बिग बॉस सीजन 14 का हिस्सा होने वाली है पवित्रा पुनिया वेल अपनी इस रिपोर्ट में हम पवित्रा से जुड़े कुछ ऐसे रहस्य बताने वाले हैं जो आप लोग नहीं जानते होंगे शुरू करते हैं पवित्रा के लव अफैर्स से वेल पवित्रा और पारस दोनों रिलेशन्शिप में थे और दोनों का रिलेशन सिर्फ पांच महीने ही चला था जिहां सिर्फ पांच महीने ही पवित्रा और पारस ने एक दूसरे को डेट किया था इसके बाद पारस ने एक इंटव्यू देते हुए ये कह दिया था कि पांच महीने काफी होते हैं आपके लिए किसी दूसरे शक्स को जानने के लिए मैं और पवित्रा पांच महीने साथ रहे और फिर हमें लगा कि हम एक दूसरे के लिए कमपाटिबल नहीं है इसलिए हमने म्यूच्वली ब्रेक अप कर लिया दूसरा फैक्ट सिधार्थ शुकला से जुड़ा है पवित्रा पुनिया का नाम सिधार्थ से भी जुड़ चुका है जिहां पवित्रा और सिधार्थ एक साथ एक शो कर रहे थे उस शो में दोनों लीड किरदार निभा रहे और ये तो आप लोग जानते ही हैं कि जो सितारे लीड किरदार में नजर आते हैं उनके अफैर के र्यूमर्स सोशल मीडिया पर फैल ही जाते हैं पिर चाहे वो सचे हो या जूटे बतारें कि अपने और पवित्रा के रिष्टे पर सिधार्थ शुकला ने इंटर्वियू देते हुए कहा था कि मैं और पवित्रा सिर्फ दोस्त हैं और हमारे बीच में कुछ भी नहीं है अहीं पवित्रा पुनिया यह मोहबतें कवच ससुराल सिमर का नागिन 3 और बालवीर रिटर्न्स जैसे सीरियल्स में नजर आ चुकी है बात अगर पवित्रा के डेब्यू की करें तो उन्होंने साल 2009 में स्प्लिट्स विला से अपने करियर की शुर्वात की थी उनका एक्टिंग डेब्य हुआ था गीत हुई सबसे पराई से और फिर साल 2011 में उन्होंने सिधार्थ शुकला की साथ शो किया जिसका नाम था लव यू जंदकी बताते चलें कि पवित् पुन्या का असली नाम पवित्रा नहीं है पवित्रा ने नाके वल अपना नाम बल्कि इंडस्ट्री में आने के लिए अपनी सर्वनेम भी चेंज की पवित्रा का रियल नेम है नेहा सिंग जिहां नेहा सिंग है पवित्रपुन्या का असली नाम तो यह थे पवित्रा से ज देन्मन दिस्क!